Hello student, welcome to the learnfly. Student, आज हम डिस्कस करने वाले हैं parallelogram के बारे में। Parallelogram एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मेंसुरेशन का ही टॉपिक है, उसके ऊपर बात करेंगे। Parallelogram को हिंदी में क्या कहते हैं? इसको समांतर चतुर्भुज। क्या कहते हैं इसको? समांतर चतुर्भुज। Parallelogram को हिंदी में क्या कहते हैं? समांतर चतुर्भुज। Parallelogram टोटल कितना साइड होता है? फोर साइड होता है, one side, two side, three side, four side. ठीक है, एक हम Parallelogram देखिए ड्रॉ किए, क्या किया है, ए बी सी डी एक Parallelogram है। इसमें जो क्या है आपका ए ई क्या है, ए ई आपका हाइट है। क्या है आपका ए ई? हाइट, इसको शॉर्ट में एच से भी डिनोट किया जाता है। ठीक है, और बी सी क्या है आपका बेस है। क्या है आपका बेस, इसको ब्रेथ भी कह सकते हैं। इसको क्या कह सकते हैं? ब्रेथ भी कह सकते हैं। और बी बेस को क्या बी से डिनोट किया जाता है। बी फॉर ब्रेथ भी होता है, बी फॉर बेस भी होता है। ठीक है, अगर Parallelogram में हम एरिया निकालने के लिए, अगर हम Parallelogram में एरिया निकालने के लिए फॉर्मूला के बारे में बात करें तो इसका जो आपका फॉर्मूला होगा क्या, देखिए अगर हम एरिया निकालने के लिए फॉर्मूला के बारे में बात करें, एरिया ऑफ Parallelogram मतलब समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, और इसका इसका बारे में बात करें तो इसका जो आपका फॉर्मूला क्या होगा आपका बेस इंटू हाइट। बेस और हाइट को हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोगों का एरिया ऑफ Parallelogram आ जाएगा। बेस का मतलब क्या है बी, और हाइट का मतलब क्या है बी इंटू एच। अगर Parallelogram के एरिया पूछे तो हम लोगों का फॉर्मूला क्या होगा आपका बेस इंटू हाइट मतलब बी इंटू एच होता है। ठीक है, अगर हम Perimeter, अगर हम Perimeter से बात करें कि Perimeter ऑफ क्या होगा आपका, perimeter of parallelogram, perimeter of parallelogram, इसका जो आपका फॉर्मूला बनेगा आपका two into length plus breadth. ठीक है, ब्रेथ। ए बी क्या है आपका लेंथ होगा, क्या है आपका लेंथ, ए बी लेंथ और बी सी क्या है आपका ब्रेथ कह सकते हैं। ठीक है, तो इसका जो फॉर्मूला क्या बनेगा two into length plus breadth. ठीक है, ये क्या हो गया आपका, ये क्या है आपका Perimeter of parallelogram. अगर हम लेंथ को मान ले ए और ब्रेथ को मान ले बी, तो हम लोग का फॉर्मूला क्या बनेगा two into A plus B, मतलब एरिया ऑफ Parallelogram का फॉर्मूला क्या है आपका बेस इंटू हाइट, और Perimeter of parallelogram क्या होगा two into length plus breadth. अगर हम लेंथ निकालने के लिए फॉर्मूला से बात करें, ठीक है, लेंथ, तब इसका जो फॉर्मूला क्या बनेगा, इसका जो आपका फॉर्मूला बनेगा आपका एरिया divided by height. मतलब क्या आएगा, जब आपका क्वेश्चन में अगर हाइट मेंशन किया जाए और एरिया मेंशन किया जाए तब हम लोग अगर लेंथ पूछे तो हम डायरेक्टली फार्मूला यूज कर सकते हैं। एरिया को डिवाइड करेंगे हाइट से डिवाइड कर देंगे तो हम लोगों का लेंथ आ जाएगा। मतलब लेंथ फाइंड करने के लिए एरिया को डिवाइड कर देंगे हाइट से। अगर मान लीजिए Parallelogram का क्या दिया हुआ है आपका, बेस दिया हुआ है और हाइट दिया हुआ है और हम लोगों को लेंथ नहीं पता है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले लेंथ बेस और हाइट मिला के क्या निकालेंगे, एरिया निकालेंगे। एरिया ऑफ Parallelogram क्या होगा निकालेंगे। उसके बाद हम लोग क्या मतलब फाइंड करेंगे, लेंथ फाइंड करेंगे। लेंथ फाइंड करने के लिए क्या होगा, एरिया को हाइट से डिवाइड कर देंगे, हमको लेंथ आ जाएगा। और जब तक लेंथ नहीं आएगा, जब तक लेंथ नहीं आएगा तब तक हम लोग क्या Perimeter नहीं निकाल सकते। क्या होगा, Perimeter नहीं निकाल सकते, क्योंकि Perimeter का फॉर्मूला क्या है आपका, two into A plus B. कभी कभी क्वेश्चन में समांतर चतुर्भुज में क्या होता है आपका Perimeter पूछ देगा। जब Perimeter पूछने पूछ देगा तो हम लोग क्या है, पहले एरिया फाइंड करेंगे, उसके बाद लेंथ फाइंड करेंगे, उसके बाद Perimeter निकालेंगे, Perimeter of Parallelogram. ठीक है, अगर हम हाइट, कभी कभी क्या होगा कि एरिया दिया रहेगा, क्या क्या होगा, एरिया दिया रहेगा और हाइट पूछे, एरिया दिया रहेगा, बेस दिया रहेगा और हाइट पूछे, तब हम लोगों का हाइट का इक्वल टू फॉर्मूला क्या हो जाएगा, height, height equal to formula क्या होगा, हम एरिया को बेस से क्या करेंगे, अगर हम हाइट पूछे, क्या पूछे पूछे अगर हाइट पूछे और एरिया दिया हुआ है, ठीक है, और फाइंड क्या करना है, हाइट फाइंड करना है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एरिया को डिवाइडेड कर देंगे क्या, बेस से, तो हम लोगों का क्या हाइट निकल जाएगा। किससे निकलेगा, एरिया से। ठीक है, आशा करता हूँ मतलब Parallelogram में समझ में आ गया है टोटल क्या है। ठीक है, और एक Parallelogram एरिया निकालने के लिए और एक थीटा मेंशन किया जाता है, तब थीटा निकालने के लिए फॉर्मूला क्या बनेगा, देखिए अगर हम बात करें थीटा मेंशन किया जाए तब हम लोगों का Parallelogram का एरिया जो निकाल होगा तो क्या होगा, इसका जो फॉर्मूला क्या होगा आपका, ए बी साइन थीटा। क्या होगा, ए बी साइन थीटा, जहाँ पर ए क्या होगा आपका, ए होगा क्या आपका लेंथ और बी का मतलब क्या है ब्रेथ और साइन थीटा। कब ये फॉर्मूला यूज होगा, जब आपका क्या, जब आपका थीटा मेंशन किया जाए तब आपका एरिया निकालने बोले, मतलब थीटा दिया रहे और पूछे कि Parallelogram का एरिया निकाले, तो हम डायरेक्टली कह सकते हैं ए बी साइन थीटा। ठीक है, आप कह सकते हैं length into breadth into sine theta. ठीक है, तब ये फॉर्मूला हो सकता है। आशा करता हूँ आपका टोटल कितना एरिया निकालने का फॉर्मूला समझ में आ गया है, Perimeter भी समझ में आ गया है, लेंथ निकालने का भी समझ में आ गया है और हाइट भी समझ में आ गया है। और लास्ट में क्या है आपका, क्या है क्या साइन थीटा, मतलब थीटा मेंशन किया जाएगा तब अगर एरिया पूछे तो हम लोग डायरेक्ट कह सकते हैं ए बी साइन थीटा। ठीक है, आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.